हेलो प्रेंट्स वेल्कम बेक टू टेक्निकल ब्रगू तो दोस्तो आज मैं बात करूँगा MI Note 10 Pro स्मार्टपोन के बारे में जो कि दोस्तो ये इंडियन मार्केट में 2020 में जनवरी के मंत में लॉंच होने वाला है और दोस्तो सौमी की तरफ से इसकी प्राज भी काफी जड़ा मिनिमम होने वाली है कम से कम प्राज में आपको इसके अंदर बैतरीन फीचर देखने को मिल जाते हैं जैसा कि इसके अंदर आपको 108 मेगा पिक्सल का Quad Camera Setup देखने को मिल जाएगा और इसके साथ ही आपको 32 मेगा पिक्सल का Pop-Up Selfie Camera और Qualcomm का Snapdragon 855 Plus का प्रोसेसर और दोस्तो इसकी काफी सारी Specification League हों के सामने आ चुकी हैं तो चली दोस्तो बात कर लेते हैं MI Note 10 Pro स्मार्टपून के बारे में कि इसमें आपको क्या कुछ देखने को मिल सकता है और क्या होगी इसकी Indian Price और कब तक यापको Indian Market में भी देखने को मिल सकता है तो चली दोस्तो वीडियो इसकी डियान से तो दोस्तो इसमें आपको Same design तो WSI देखने को मिलेगा जो की MI की other smartphone में देखने को मिलता है इसमें आपको Polycarbonate का देखने को मिलेगा जो की Glossic Radiant Printing के साथ आएगा और इसके साथ यापको Quad Camera Setup विद Dual LED Plus देखने को मिल जाएगी और बैक साड में आपको Gorilla Glass का Protection भी मिल जाएगा अब बात करते हैं इसकी डिस्पले के बारे में तो इसमें आपको 6.53 इंचिस का और इसकी स्क्रीन को प्रोटेक्ट करने के लिए Gorilla Glass 6 का Protection भी मिल जाएगा अब बात करते हैं इसके कैमराज के Performance के बारे में तो इसमें आपको Quad Rear Camera Setup देखने को मिल जाएगा इसका Main Sensor 108 Megapixel का होगा जिसमें Sony का IMX586 का Sensor यूज किया गया है और इसी के साथ 16 Megapixel का एकल टावाड एंगल लेंस 8 Megapixel का Teleportu Sensor और 5 Megapixel का Depth Sensing Sensor देखने को मिल जाएगा और दोस्तो इसमें आपको 20X Optical Jump का फीचर भी देखने को मिल जाएगा जो कि दोस्तो इस स्मार्टपॉन को और भी ज़्यादा बेस्ट बना देता है और इसमें आपको वोके मूड में वीडियो सूट करने का फीचर भी देखने को मिल जाएगा यानि कि दोस्तो इसमें आप सेम DSLR की तरह वीडियो को सूट कर पाएगे अब बात करते हैं इसके सेलफी केमराज के बारे में तो इसमें आपको 32 मेगा पिक्सल का पॉप अप सेलफी केमरा देखने को मिल जाएगा यानि कि दोस्तो देखा जाए तो इसकी कैमरे की क्वाल्टी का जो परफॉर्मेंस है उसमें आपको काफी ज़दा इंप्रूब्मेंट देखने को मिलेगा साथ ही इसके कैमराज की क्वाल्टी भी आपको काफी ज़दा बैतरीन देखने को मिलेगी अब बात कर लेते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में तो इसमें आपको क्वालकॉम का Snapdragon 855 प्लस का उक्टा कोर प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो कि दोस्तो काफी ज़दा हाई लेवल का प्रोसेसर है और इसमें आपको Adreno 640 का GPU देखने को मिल जाएगा जो कि दोस्तो N.10 पर बेज़्ट होगा और इसमें आपको Custom UMI UI 11 का support भी देखने को मिल जाएगा वहीं पर बात करते हैं इसकी बैटरी के बारे में तो इसमां आपको 5000 mh की बैटरी देखने को मिल जाएगी with fast charging का support भी मिल जाएगा जो कि दोस्तो 45W के super fast charger को भी support करता है और दोस्तो हो सकता है आपको box के अंदर 45W का super fast charger भी देखने को मिल सकता है और इसमां आपको type C port 3.5 mm audio jack and face unlock जैसे feature तो देखने को मिलेंगी अब बात करते हैं इसकी RAM variant के बारे में तो दोस्तो ये दो RAM variant के साथ launch होने वाला है 6GB plus 128GB and 80GB plus 128GB और इसमां आप 1TB तक micro SD card भी expandable कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसकी प्राज और launch rate के बारे में तो दोस्तो इसकी base brand की प्राज उनबर ये around 25 से 27,000 रुपीज तो दोस्तो देखा जातो around 25,000 रुपीज की प्राज में आपको मिल जाता है 108MP का quad camera setup 32MP का pop-up selfie camera and Qualcomm का Snapdragon 855 plus का processor आपकी लिए ये smartphone एक बहतरी smartphone होने वाला है और दोस्तो ये आपको इंडियन मार्केट में 2020 में जनवरी के पस्ट या second week तक देखने को मिल सकता है तो दोस्तो आपकी क्या राया comment box में अपनी राय जरूर दीजेगा तो आई होब दोस्तो कि आपको ये वीडियो पसंद आयोगी अगर वीडियो पसंद आयो तो लाइक कर दिजे और अगर आप इस चैनल प्रवी तक नए हो तो प्लिस इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन को भी प्रस कर लिजेगा